गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने अपने घरों में स्वस्थ व सुरक्षित होंगे। बच्चों, Mission Shikshan Samvad के अंतर्गत दैनिक पठन पाठन में आज प्रस्तुत है कक्षा पाँच हिंदी का पाठ एक, विमल इंदु की विशाल किरणें, जो कि एक कविता है। यह कविता जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है। जयशंकर प्रसाद जी का जन्म सन अठारह सौ नवासी में हुआ था तथा इनकी मृत्यु उन्नीस सौ सैंतीस में हुई। इन्होंने कामायनी जैसे विश्वविख्यात महाकाव्य की रचना की। इन्होंने अनेक ऐतिहासिक नाटकों, उपन्यासों और कहानियों की रचना भी की। चंद्रगुप्त, कंकाल, तितली आदि इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं। आइए बच्चों, हम कविता शुरू करते हैं। विमल इंदु की विशाल किरणें प्रकाश तेरा बता रही हैं, अनादि तेरी अनंत माया जगत को लीला दिखा रही हैं। बच्चों, इन चार लाइनों का हम अर्थ समझेंगे अब। संदर्भ, यह पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक कलरव के विमल इंदु की विशाल किरणें नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता जयशंकर प्रसाद जी हैं। प्रसंग, इस कविता में कवि ने ईश्वर की महिमा का वर्णन किया है। भावार्थ, भावार्थ यानी अर्थ, जो हमने चार लाइनें पढ़ी हैं उन लाइनों का अर्थ क्या है, कवि क्या कहना चाहता है, यह इसमें बताया गया है। कवि प्रसाद जी ईश्वर की महिमा का बखान करते हुए कहते हैं कि हे स्वच्छ चंद्रमा की उन्नत किरणें अर्थात चांदनी ईश्वर के प्रकाश को लक्षित कर रही हैं। ईश्वर की माया अनादि और अनंत है, यह हमेशा रहने वाली है और सारे संसार को ईश्वर का चमत्कार दिखा रही हैं। आइए बच्चों आगे पढ़ते हैं। प्रसार तेरी दया का कितना, ये देखना है तो देखें सागर। तेरी प्रशंसा का राग प्यारे तरंग मालाएँ गा रही हैं। अब देखते हैं इन लाइनों में कवि क्या कहना चाहता है। भावार्थ, ईश्वर की दया का फैलाव, विस्तार या प्रसार कितना है, कितना अधिक है, यह अधिक फैले हुए समुद्र को देखने से पता लगता है या चल सकता है। वास्तव में भगवान दया के सिंधु हैं। सिंधु में सागर। सागर की लहरों के गान में ईश्वर की प्रशंसा का राग गाया जाना जाता है। यह इसका उद्देश्य है। आइए आगे की लाइन पढ़ते हैं। तुम्हारी स्मित हो जिसे निरखना, वो देख सकता है चंद्रिका को। तुम्हारे हंसने की धुन में नदियाँ निनाद करती ही जा रही हैं। आइए बच्चों, इन लाइनों का भावार्थ देखते हैं। कवि कहता है कि जिसे ईश्वर की मंदहास मतलब मुस्कुराहट देखनी है, वह निहारता, निहारना हो या देखना हो, वह चंद्रमा यानी चंद्रमा की चांदनी को देखे। ईश्वर के हंसने की ध्वनि नदियों की लगातार कल कल करने वाली ध्वनि में सुनाई पड़ रही है। जो नदियाँ बह रही हैं और उनसे, उनके पानी बहने से जो आवाज़ आ रही है वो किसकी तरह है? ईश्वर की हंसने की ध्वनि की तरह है। आइए आगे पढ़ते हैं। जो तेरी होवे दया दया निधि तो पूर्ण होता ही है मनोरथ। सभी ये कहते पुकार करके यही तो आशा दिला रही है। आइए बच्चों भावार्थ देखते हैं। हे दया के समुद्र ईश्वर, जिस पर तेरी कृपा हो जाती है उसकी सब इच्छाओं की पूर्ति हो जाती है। कवि कहते हैं प्रकृति के भिन्न भिन्न रूप, चंद्रमा, समुद्र की लहरों के समूह आदि सभी ईश्वर की महिमा उच्च स्वर में वर्णित करके आशा का संचार कर रहे हैं, हमको आशा देती हैं। इसी के साथ अब आइए हम इसके पाठ के शब्दार्थ देखते हैं। अनादि जिसका कोई आरंभ ना हो, हमेशा रहने वाला। अनंत जिसका अंत ना हो, मनोरथ मन की कामना या अभिलाषा। दयानिधि दया का भंडार, ईश्वर, चंद्र, चंद्रिका, चांदनी, इसमें मंदहास मुस्कान, प्रसार फैलाव, विस्तार, निन, निनाद गुंजर ध्वनि, तरंगमालाएँ लहरों के समूह को कहते हैं। आइए बच्चों अभ्यास कार्य करते हैं। परमात्मा को दयानिधि क्यों कहा जाता है? तो अभी हमने पढ़ा है क्योंकि वह दया का सागर है, सभी पे दया करते हैं इसलिए उनको दयानिधि कहते हैं। तरंगमालाएँ क्या कर रही हैं? तरंगमालाएँ भगवान के, ईश्वर के गुणों का बखान कर रही हैं, मुस्कान दिखा रही हैं। प्रभु की दया की तुलना सागर से क्यों कही है? क्योंकि सागर का विस्तार जिस तरह उसी तरह प्रभु की दया का विस्तार है। पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए। तुम्हारे हंसने की धुन में नदियाँ निनाद करती ही जा रही हैं। तो इस इन इस लाइन का अर्थ अभी मैंने बताया है, वहाँ से सभी बच्चे देख पढ़ेंगे और समझेंगे। तेरी प्रशंसा का राग प्यारे तरंग मालाएँ गा रही हैं। जो भगवान की प्रशंसा का राग है वो कैसा है? तरंग मालाओं के जैसा। जो नदियों की तरंगों की ध्वनि है उसकी तरह उनका है। सोच विचार कर बताइए। प्रकृति द्वारा निर्मित दस चीज़ों के नाम बताइए और मानव द्वारा निर्मित दस चीज़ों के नाम बताइए। इसी के साथ ही आज का यह पुनरावृत्ति अभ्यास समाप्त होता है। कल नए अंक के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए सभी बच्चों को बाय बाय।